जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इंडिया का ज्योग्राफी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इसके बाद हम लोग जीएस के कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि भारत की पहली यूरेनियम खान कहाँ है? भारत की पहली यूरेनियम खान कहाँ पर है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जादूगोड़ा। जादूगोड़ा में सबसे पहला खान जो कि यूरेनियम का है। अगला क्वेश्चन देखिए कि दामोदर घाटी परियोजना किन प्रदेशों में है? तो दामोदर घाटी परियोजना ये आपका झारखंड और पश्चिम बंगाल होगा, इसका राइट आंसर। कहाँ पर है? झारखंड और पश्चिम बंगाल में। अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अरब सागर की राजधानी किसे कहा जाता है? तो कोच्चि बंदरगाह इसका सही आंसर हो जाएगा। अरब सागर के राजधानी कहाँ पर है? कोच्चि बंदरगाह में। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि दामोदर सॉरी पश्चिम बंगाल का कूच बिहार किस लिए प्रसिद्ध है? तो पश्चिम बंगाल का जो कूच बिहार है यह आपका सिल्क उद्योग के लिए फेमस है, ठीक है, सिल्क उद्योग। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत बांग्लादेश के बीच सीमा का फरक्का बांध परियोजना किस नदी पर है? तो देखिए ये जो है आपका फरक्का बांध परियोजना ये आपका गंगा नदी पर है। और गंगा नदी के बारे में देखा जाए तो ये है भारत की सबसे लंबी नदी जिसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर, ठीक है। ये आपका पश्चिम से पूरब की ओर बहने वाली नदी है, ठीक है। भागीरथी और अलकनंदा जो देवप्रयाग में मिलता है और उसके बाद गंगा नदी का निर्माण हुआ है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए कि एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप बाग किस राज्य में स्थित है? तो एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप बाग अगर देखा जाए तो ये आपका है जम्मू कश्मीर में, ठीक है, जम्मू कश्मीर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि आज़ादी के बाद पहली भारत 2011 में सामाजिक, आर्थिक व जातीय जनगणना किस राज्य से शुरू हुई थी? तो सामाजिक, आर्थिक और जातीय जनगणना देखा जाए तो त्रिपुरा से स्टार्ट हुआ था, त्रिपुरा राज्य से, त्रिपुरा इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत की अधिकतर खनिज खदानें किस राज्य में स्थित है? तो अधिकतर अगर खनिज खदान अगर देखा जाए तो मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश का लोक नृत्य आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलिए, मध्य प्रदेश का लोक नृत्य क्या है ये आप लोग को कमेंट करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय बीज अनुसंधान व प्रशिक्षण केंद्र किस स्थान पर स्थित है? तो राष्ट्रीय बीज अनुसंधान व प्रशिक्षण केंद्र जो है वो वाराणसी में स्टार्ट इस वाराणसी में स्थित है, ठीक है। प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? वाराणसी में। चंदन श्रेणी किस राज्य में स्थित है? तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, ठीक है। फिलहाल के लिए राजस्थान में सबसे ज़्यादा लिथियम एलिमेंट पाया गया है जो कि एनर्जी का बहुत बड़ा सोर्स है। और आप लोग कमेंट कीजिएगा लिथियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, ठीक है। राष्ट्रीय बीज अनुसंधान व प्रशिक्षण केंद्र किस स्थान पर स्थित है? तो वाराणसी, रिपीटेड क्वेश्चन है।
चलिए अगला क्वेश्चन, ये चंदन श्रेणी भी रिपीटेड है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर है कि भारत में सर्वाधिक जूट मिलें किस राज्य में स्थित है? जूट मिल, तो जूट मिल हो गया आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। भारत में सर्वाधिक जूट मिल कौन से राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि भारत में सर्वाधिक वर्षा किस कारण होती है? उत्तरी पूर्वी मानसून के कारण होती है, उत्तरी पूर्वी मानसून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेन गंगा किस नदी का सहायक नदी है? तो पेन गंगा देखा जाए तो ये गोदावरी का सहायक नदी है, पेन गंगा। निम्नलिखित में से किस स्थान को थर्ड पोल कहा जाता है? देखिए सियाचिन ग्लेशियर को थर्ड पोल के नाम से जाना जाता है। क्या है? सियाचिन ग्लेशियर इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोग के सामने कि ओ एन जी सी का पलटाना प्रोजेक्ट किस राज्य में स्थित है? तो O N G C Paltana project जो है वो त्रिपुरा राज्य में स्थित है, ठीक है, त्रिपुरा राज्य। मानसून में भारत के अधिकतर राज्य में भारी वर्षा होती है, तो निम्न में से कौन से राज्य इसका अपवाद है? मतलब किस राज्य में मानसून, किस राज्य में मानसून के कारण वर्षा नहीं होती है? देखिए मानसून में भारत में अधिकतर वर्षा होती है, लेकिन कौन से ऐसे राज्य है जिसमें वर्षा नहीं होती है? तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मालाबार का तट हो गया ना, तो अगर इसका अगर पिक्चर देखा जाए तो जैसे कि ये है आपका दक्षिणी छोर है ना भारत का, तो यहाँ वाला जो इलाका है ना, इस इलाका में क्या ये आपका है पर्वत वाला इलाका, ठीक है ना। तो पर्वत वाला इलाका का जो अपोजिट साइड है तमिलनाडु है। तो मानसून में तो बारिश तो होता है हर जगह, लेकिन इस श्रेणी के कारण इसका अपोजिट साइड वर्षा नहीं होता है, मतलब बहुत कम होता है, ठीक है। तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग जीएस के कुछ क्वेश्चन को देखेंगे जिसमें से बायोलॉजी है। तो पहला क्वेश्चन देखिए बायोलॉजी में कि इथो इंथोलॉजी, एंथोलॉजी जो है, एंथोलॉजी किन के अध्ययन को कहेंगे? तो पुष्पों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहेंगे, ठीक है, पुष्पों के अध्ययन को एंथोलॉजी कहेंगे। क्लियर है। नेक्स्ट है सिल्वीकल्चर। तो सिल्वीकल्चर देखा जाए तो काष्ठी पेड़ों का संवर्धन, संवर्धन, संवर्धन मतलब कि जंगल विज्ञान के अध्ययन को हम लोग बोलेंगे सिल्वीकल्चर। सारोलॉजी अगर देखा जाए तो छिपकलियों के अध्ययन को बोलेंगे सारोलॉजी। इंपॉर्टेंट है और प्रत्येक एग्जाम में पूछा जाता है। आप लोग का काम है नोट कॉपी में नोट डाउन करना है। तो सारोलॉजी किनको बोलेंगे? छिपकलियों के अध्ययन को। नेक्स्ट देखिए कि माइकोलॉजी, माइकोलॉजी किनको कहेंगे? तो कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है, ठीक है, कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि फाइकोलॉजी, तो फाइकोलॉजी शैवालों के अध्ययन को कहेंगे फाइकोलॉजी। और उसके बाद है पोमोलॉजी, तो फलों के अध्ययन को बोलेंगे पोमोलॉजी, ठीक है, फलों के अध्ययन को। ऑर्निथोलॉजी किनको बोलेंगे? तो पंछियों के अध्ययन को ऑर्निथोलॉजी कहेंगे। पंछियों के अध्ययन को क्या कहेंगे? ऑर्निथोलॉजी। नेक्स्ट है इंथियो एक्थियोलॉजी, तो एक्थियोलॉजी जो है वो मछलियों के अध्ययन को कहेंगे एक्थियोलॉजी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन कि एंटोमोलॉजी। देखो एंटोमो वर्ड कीड़ा से रिलेटेड होता है, लॉजी का मतलब होता है अध्ययन, एंटोमोलॉजी कीड़ों के अध्ययन को कहेंगे। डेंड्रोलॉजी ये आपका वृक्ष और झाड़ियों के अध्ययन को कहेंगे डेंड्रोलॉजी, डेंड्रोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि ऑफियोलॉजी, ऑफियोलॉजी किनको बोलेंगे? तो स्नैक्स के अध्ययन को ऑफियोलॉजी कहेंगे। पिसी कल्चर, पिसी वर्ड जो है ना मत्स्य से रिलेटेड होता है, और कल्चर वर्ड जहाँ भी है इसका मतलब होता है पालन करना। पिसी कल्चर यानी मत्स्य का पालन या अध्ययन, ठीक है, पिसी कल्चर मत्स्य के पालन को कहेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, सेरीकल्चर, रेशम कीट पालन के अध्ययन को बोलेंगे सेरीकल्चर। और एपीकल्चर, एपी वर्ड मधुमक्खी से रिलेटेड होता है, तो मधुमक्खी के पालन या उनके अध्ययन करना, मधुमक्खी पालन के अध्ययन को कहेंगे एपीकल्चर, ठीक है। चलिए अब हम लोग मनुष्य के शरीर से जुड़े कुछ क्वेश्चन को देखेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है कि लाल रक्त कण का निर्माण होता है तो अस्थि मज्जा में। देखिए जो बोन होता है, बोन के अंदर जो फ्लूइड पार्ट होता है, है ना, इस फ्लूइड पार्ट को कहा जाता है बोन मेरो, अस्थि मज्जा। और इसी फ्लूइड पार्ट में red blood cell, white blood cell मतलब डब्ल्यू बी सी, इन सब का निर्माण होता है। एक्चुअल में सेल नहीं होता है, उनको कार्पुसल्स कहा जाता है, ठीक है, वाइट ब्लड कार्पुसल्स और रेड ब्लड कार्पुसल्स। सेल इनको कहा जाता है जिनके आ, बीच में केंद्रक होता है, जिनमें केंद्रक पाया जाता है उनको सेल कहा जाता है। और लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है, तो इसीलिए उनको सेल नहीं कहेंगे, कोशिका नहीं कहेंगे, कण कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है इसका कि लाल रक्त कण का जीवन काल कितना होता है। तो देखिए जीवन काल अगर देखा जाए तो 120 दिन इसका सही आंसर हो जाएगा। श्वेत रक्त कण का जीवन काल यानी कि डब्ल्यू बी सी का लाइफ टाइम एक से चार दिन। श्वेत रक्त कण को कहा जाता है, देखिए ल्यूकोसाइट जो है ना वो श्वेत रक्त कण को कहेंगे, ठीक है, ल्यूकोसाइट, ल्यूकोसाइट श्वेत रक्त कण को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट देखिए कि लाल रक्त कण को कहा जाता है, लाल रक्त कण को क्या कहा जाता है? तो एरिथ्रोसाइट। व्हाइट ब्लड कार्पोसल्स को बोलेंगे ल्यूकोसाइट और रेड ब्लड कार्पोसल्स को बोलेंगे एरिथ्रोसाइट।
मानव का रक्त नियंत्रण होता है, तो देखिए हाइपोथैलेमस ग्लैंड, जिसको हेड मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, हेड मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, जो कि जो कि मास्टर ग्लैंड को कंट्रोल करता है। अब मास्टर ग्लैंड कौन सा है? तो देखिए पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ना, उनको मास्टर ग्लैंड कहा जाता है, क्योंकि पिट्यूटरी ग्लैंड बाद बाकी सभी ग्लैंड्स को कंट्रोल करता है। अब ग्लैंड्स का वर्क क्या होता है? तो ग्लैंड का वर्क होता है हार्मोन को बनाना, और हार्मोन का काम क्या होता है? हार्मोन का काम है शरीर के हर एक मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करना। क्लियर है? तो हाइपोथैलेमस से शरीर के जो टेम्परेचर होता है वो कंट्रोल होता है, प्लस भूख, नींद, प्यास, इन सब भी कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस। और भी है, डर को भी कंट्रोल करता है हाइपोथैलेमस। अगला क्वेश्चन देखिए कि मनुष्य की सर्वदाता रक्त समूह कौन सी है? सर्वदाता अगर देखा जाए डोनर, यूनिवर्सल डोनर तो है ओ, ठीक है ना, और सर्वग्राही देखा जाए तो ए बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सर्वग्राही ए बी है और सर्वदाता ओ है। देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन भी आप लोग के सामने कि सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है मनुष्य का? तो ए बी। रक्तचाप मापने के यंत्र को क्या कहेंगे? तो जो ब्लड प्रेशर नापा जाता है उसको बोलेंगे स्फाइग्नोमैनोमीटर, ठीक है, स्फाइग्नोमैनोमीटर से हम लोग रक्तचाप मापा जाता है, ठीक है। और हार्ट बीट जो है ना, हार्ट बीट किससे मापा जाता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हार्ट बीट ब्लड बैंक कहा जाता है, तो स्प्लीन को ब्लड बैंक कहा जाता है, प्लीहा इसका हिंदी वर्ड है, ठीक है, ब्लड बैंक स्प्लीन। और रक्त के कब्रिस्तान ब्लड बैंक मतलब स्प्लीन को ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भोजन का पाचन प्रारंभ होता है। अगर बात किया जाए तो हमारे जो माउथ है, माउथ में भोजन का पचना स्टार्ट होता है। उसके बाद जो स्टमक होता है, है ना, जो मुंह होता है उसमें सलाइवा पाया जाता है जिसमें कार्बोहाइड्रेट का पाचन होता है। जो स्टमक है यहाँ पे प्रोटीन का पाचन होता है, ठीक है। और उसके बाद अगर देखा जाए तो स्मॉल इंटेस्टाइन है, यहाँ पे फैट का पाचन होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन का दो पार्ट होता है, एक होता है स्मूथ भाग, एक होता है रफ भाग। स्मूथ भाग में फैट का पाचन होता है, बट जो रफ भाग होता है इसमें उंगली नुमा प्रबंध होता है जिसको विलाई कहा जाता है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर। और यहाँ से जितने भी पाचित हुए मटेरियल होता है जो ग्लूकोज के फॉर्मेट में बना रहता है, इस विलाई के जरिए उस ग्लूकोज फॉर्म को ब्लड में मिलाने का काम होता है। यानी कुल मिला के देखा जाए तो स्मॉल इंटेस्टाइन में अवशोषण का भी काम होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन वही लिया दिखा हुआ है कि पचे हुए भोजन का अवशोषण कहाँ होता है? तो छोटी आंत में, ठीक है ना। और अगर बात किया जाए तो जितने भी हम भोजन खाते हैं सब पच करके ग्लूकोज बनता है, C six H twelve O six. अब जब ये ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है तो फिर क्या बनाता है? एटीपी बनाता है, जो कि एनर्जी का सोर्स है।
कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है जो कि वापस से नाक के जरिए बाहर चला जाता है, और कार और पानी बनाता है जो कि ब्लड के कंसंट्रेशन को मैनेजमेंट करता है, ठीक है। फिर किडनी में फिल्टर होकर के फिर ये यूरिया के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। अब बात यहाँ पे आता है कि एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो देखिए एटीपी का फुल फॉर्म हुआ आपका एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्लियर है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, थैंक यू.